budget 2023 में सरकार ने एक नई स्कीम का ऐलान किया है। इस स्कीम का नाम है Mahila Samman bachat patra. पोस्ट ऑफिस की तमाम स्कीमों की तरह ये भी एक स्मॉल saving scheme है। इस स्कीम में आप दो साल के लिए पैसे लगाएंगे और दो साल बाद आपका पूरा पैसा और ब्याज मिल जाएगा। दोस्तों, इस स्कीम के नाम को महिलाओं के सम्मान से क्यों जोड़ा गया है ये तो नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन इस स्कीम से महिलाओं को फ़ायदा ज़रूर होगा क्योंकि इसका interest rate मार्केट से काफ़ी ज़्यादा है। मतलब अगर आप किसी बैंक में एफडी कराएंगे या फिर पोस्ट ऑफिस में फिक्स deposit कराएंगे तो वहाँ पर जो interest rate मिलेगा वो Mahila Samman bachat patra से कम होगा। सरकार इस स्कीम पर साढ़े सात परसेंट सालाना के हिसाब से ब्याज देगी। ये ब्याज दर पोस्ट ऑफिस की ही तमाम दूसरी स्कीम से ज़्यादा है। जैसे पोस्ट ऑफिस में अगर आप दो साल का टाइम deposit कराने जाएंगे तो 6.8 परसेंट का रेट मिल रहा है। तीन साल के टाइम deposit का रेट 6.9 परसेंट है। वहीं पोस्ट ऑफिस में पाँच साल के फिक्स deposit का रेट सात परसेंट है। नेशनल saving certificate का रेट भी सात परसेंट है। पीपीएफ का रेट भी 7.1 परसेंट है। इस तरह से Mahila Samman bachat patra का रेट पोस्ट ऑफिस की इन तमाम स्कीम से ज़्यादा है। बस दो स्कीम ऐसी हैं दोस्तों जिनका रेट इससे ज़्यादा है। Mahila Samman saving certificate से ज़्यादा interest rate देने वाली पहली स्कीम है सुकन्या समृद्धि स्कीम, जिसका रेट है 7.6 परसेंट। इसके अलावा सीनियर सिटीजन saving scheme का रेट भी इससे आधा परसेंट ज़्यादा है। लेकिन इन दोनों स्कीम में आम महिलाएं पैसा नहीं लगा सकती, इसलिए उनके लिए ये स्कीम सबसे ज़्यादा फायदेमंद है। हालांकि इस बीच बैंक के फिक्स्ड deposit के रेट भी खूब बढ़ गए हैं, इसलिए आइए उनसे कंपैरिजन करके भी देख लेते हैं कि ये स्कीम बैंक फिक्स्ड deposit के मुकाबले अच्छी है या नहीं। ये स्कीम दो साल के लिए है, इसलिए हम इसका कंपैरिजन दो साल के फिक्स्ड deposit से करेंगे। इस कंपैरिजन के लिए हम देश के छः सबसे बड़े बैंक की एफडी को ले रहे हैं। इसमें तीन सरकारी और तीन प्राइवेट बैंक हैं। तीन सरकारी बैंकों में State Bank of India, PNB और बैंक ऑफ बड़ौदा का दो साल के फिक्स्ड deposit का interest rate एक बराबर है। ये सभी दो साल की एफडी पर पौने सात परसेंट का interest rate देते हैं। वहीं प्राइवेट बैंकों में आईसीआईसीआई बैंक के दो साल के फिक्स्ड deposit का रेट 7.15 परसेंट है। एचडीएफसी बैंक में दो साल के फिक्स्ड deposit का रेट सात परसेंट ही है। एक्सिस बैंक का रेट इन दोनों से ज़्यादा और यहाँ पर दो साल के फिक्स्ड deposit का रेट 7.26 परसेंट है।
इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों कि Mahila Samman bachat patra का interest rate बड़े बैंकों के एफडी से ज़्यादा है, यानी यहाँ पैसा लगाने पर आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप एसबीआई में एक लाख रुपए की फिक्स deposit कराने के बजाय Mahila Samman bachat patra में पैसे जमा करेंगे तो दो साल बाद आपको करीब दो हज़ार रुपये ज़्यादा मिलेंगे। एसबीआई जहां एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये देगा, वहीं इस स्कीम से एक लाख सोलह हज़ार बाईस रुपये मिलेंगे। अगर दो लाख रुपए जमा करेंगे तो बचत और ज़्यादा होगी। लेकिन दोस्तों, आप इस स्कीम में दो लाख रुपए से ज़्यादा नहीं जमा कर पाएंगे, क्योंकि Mahila Samman bachat patra में deposit की मैक्सिमम लिमिट दो लाख रुपए है। यानी इस स्कीम से आपको फ़ायदा लिमिटेड ही मिलेगा। इस स्कीम की यही सबसे बड़ी कमी होने वाली है, क्योंकि एक तरफ तो सरकार ने मंथली इनकम स्कीम और सीनियर सिटीजन स्कीम की मैक्सिमम deposit लिमिट को बढ़ा दिया है, लेकिन दूसरी तरफ इस नई स्कीम की लिमिट को काफ़ी कम रखा गया है। मंथली इनकम स्कीम में अब आप सिंगल अकाउंट में नौ लाख रुपए जमा कर सकते हैं। पहले साढ़े चार लाख रुपए की लिमिट थी। इसकी ज्वाइंट अकाउंट की लिमिट अब पंद्रह लाख रुपए हो गई है। ये पहले नौ लाख रुपए थी। इसी तरह सीनियर सिटीजन saving scheme की लिमिट भी दुगनी कर दी गई है। अब सीनियर सिटीजन saving scheme के सिंगल अकाउंट में पंद्रह लाख के बजाय तीस लाख रुपए जमा कर सकेंगे। ज्वाइंट अकाउंट के लिए इसकी लिमिट साठ लाख रुपए हो गई है। यानी अगर कोई सीनियर सिटीजन अपने पति या पत्नी के साथ कुल साठ लाख रुपए इन्वेस्ट करेगा तो उसे हर तीन महीने पर एक लाख बीस हजार रुपए मिलेंगे। दोस्तों, Mahila Samman bachat patra में इन्वेस्ट करने के लिए आपको पोस्ट ऑफिस जाना होगा। वैसे हो सकता है कि बैंक में भी ये स्कीम मिल जाए, लेकिन पोस्ट ऑफिस में इस स्कीम का आना पक्का है। इस स्कीम में पैसा लगाने के लिए आपके पास दो साल का वक्त होगा। आप एक अप्रैल 2023 से लेकर 31 मार्च 2025 तक इसमें पैसे लगा सकेंगे। पैसा इन्वेस्ट करने के लिए आपको केवाईसी की प्रक्रिया पूरी करनी होगी, मतलब एक फ़ोटो, पैन कार्ड और आधार कार्ड की कॉपी लगेगी। इस स्कीम में पैसा जमा करने के बाद आपको पोस्ट ऑफिस से एक पासबुक भी मिलेगी। दो साल बाद इसी पासबुक को जमा करके आप अपना पूरा पैसा और ब्याज निकाल लेंगे। तो दोस्तों, ये जानकारी थी Mahila Samman bachat patra की। मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।